Good morning friends, this is Deepak Chauhan. दोस्तों, आज मैं आपके सामने स्पोकन का एक ऐसा वर्ड लेके आया हूं जो मोस्टली स्पीकिंग करते समय हम लोग इस्तेमाल करते हैं और समझते हैं कि उसको हम लोग कैसे यूज करेंगे, उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, ये सारी बातें समझते हैं दोस्तों। तो मैं आपको बताऊं कि वो वर्ड है come what may. Come what may. तो दोस्तों आप इसका अलग अलग ट्रांसलेशन नहीं करेंगे। कम यानी आना, व्हाट यानी क्या, मे यानी सकता है। तो आप इसका अलग अलग ट्रांसलेशन ना करेंगे। एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है नो मैटर्स what happens. ये एक फ्रेज है, नो मैटर what happens, कुछ भी हो जाए, चाहे जो हो, ऐसा बोलना है तब हम लोग को लगाना पड़ेगा come what may. Come what may करने के बाद आप अपना सेंटेंस बना सकते हैं या पहला अपना सेंटेंस बना सकते हैं, फिर come what may लिख सकते हैं। ये दोनों तरीके सही हैं, आप शुरू में भी लिख सकते हैं और उसको पीछे भी लगा सकते हैं। यस, तो दोस्तों इसके बहुत सारे सेंटेंस लिखते हैं और समझते हैं कि हम लोग इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो पहला सेंटेंस लिखा है come what may I will speak fluent English. चाहे जो हो मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलूंगा, चाहे जो हो मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलूंगा, पूरी मेहनत कर रहा हूं उसके लिए, कुछ भी करना पड़े मुझे, मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलूंगा। I always support you come what may. I always support you come what may, चाहे जो हो मैं आपका समर्थन करूंगा, कुछ भी हो जाए मैं आपका समर्थन करूंगा, मैं बिल्कुल पीछे नहीं हटूंगा, ऐसे कह सकते हैं। पहले वाले वाक्य मैंने शुरू में लगाया था, बाद वाले वाक्य मैंने पीछे लगाया, तो दोनों तरीके राइट है दोस्तों। Next, we are going to challenge them come what may. चाहे जो हो हम उन्हें चुनौती देने जा रहे हैं, कुछ भी हो जाए हम उनको चुनौती देने जा रहे हैं, दे के आएंगे बिल्कुल। Come we are going to challenge them come what may, या come what may we are going to challenge them, आप लोग इसको ऐसे भी कर सकते हैं। आगे चौथा number, always speak the truth come what may. Always speak the truth come what may, चाहे जो हो हमेशा सच बोलो, चाहे जो हो हमेशा सच बोलो, चाहे तुम्हारा नुकसान हो जाए हमेशा सच बोलो। तो दोस्तों ये एक सेंटेंस है, आप अपने हिसाब से सच बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा झूठ ना बोलिए जिससे किसी का नुकसान हो जाए। यस, अगर झूठ बोलने में केवल फन हो रहा है, हल्का फुल्का, किसी का नुकसान नहीं हो रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मजाक के तौर पे झूठ बोला जा सकता है, लेकिन नुकसान नहीं होना चाहिए। Come what may, come what may I will be home before dinner. Come what may I will be home before dinner, चाहे जो हो मैं डिनर के पहले घर आ जाऊंगा, चाहे जो हो मैं डिनर के पहले घर आ जाऊंगा। यस दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि मैंने होम के पहले टू क्यों नहीं लगाया, तो आपको मालूम होना चाहिए कि बी Come, go, reach के बिल्कुल बाद अगर होम आता है तो हमको कभी भी टू नहीं लगाना चाहिए, ना एट लगाना चाहिए। I am going home, I am coming home, I am reaching home, etcetera etcetera. He is, लेकिन वो घर पर है ऐसा बोलेंगे तो वहां पर एट लगेगा, वो अलग चीज है। लेकिन I am going to my home, my, your, his अगर आ जाएगा होम के पहले तो हम लोग टू लगा सकते हैं, यहां नहीं आएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। She has decided to marry you come what may. बहुत बढ़िया सेंटेंस है दोस्तों, ध्यान देंगे। She has decided to marry you come what may, चाहे जो हो वह तुमसे शादी करने को करने का तय कर चुकी है। चाहे जो हो वह तुमसे शादी करने का तय कर चुकी है, चाहे उसे कुछ भी करना पड़े वह तुमसे शादी करने का तय कर चुकी है। अब बारी आपकी है, आप क्या चाह रहे हैं? यस, देखिए आजकल तो दोस्तों ये हमारे सेंटेंस थे। इसमें आ, कैसी बनावट है आप ध्यान दीजिए, मैंने बोला आपको या तो आप शुरू में लगा सकते हैं या उसको पीछे लगा सकते हैं, बस। बाकी टेंस का वाक्य कोई बहुत बड़ी कलाकारी नहीं है इसमें। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। बहुत ही अच्छा टॉपिक था, काफी काम का था। स्पीकिंग करते समय मोस्टली इस टाइप के वर्ड्स आ जाते हैं और हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम लोग क्या यूज करें। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक करें, बहुत से लोगों को शेयर करें और चैनल में नए हैं तो दोस्तों इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत जल्द मिलेंगे इसी प्रकार की नई कोशिश के साथ, नए प्रयोगों के साथ और आपके डाउट के साथ। Thank you, thank you very much.